जय हिंद दोस्तों, free knowledge चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, आज आप आज मैं आपके लिए important question लेकर आया हूँ जो आपके कंपटीशन exam के लिए बहुत ज़रूरी है। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ। पहला क्वेश्चन है, पानी का औसत घनत्व में कितना होता है? पहला 5.5 ग्राम प्रति सीसी, दूसरा 5.6 ग्राम प्रति सीसी, तीसरा 5.7 ग्राम प्रति सीसी, चौथा 5.8 ग्राम प्रति सीसी। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला 5.5 ग्राम प्रति सीसी। दूसरा क्वेश्चन दोस्तों, मलेरिया का प्रभावित अंग कौन सा है? पहला फेफड़ा, दूसरा प्लीहा, तीसरा आंत, चौथा गला। तो दोस्तों मलेरिया से प्लीहा प्रभावित होता है, प्लीहा। तो दोस्तों इसका कोई आंसर होगा नंबर दूसरा प्लीहा। तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, हरे पौधों के लिए आवश्यक तत्व कितने होते हैं? पहला पंद्रह, दूसरा अठारह, तीसरा सत्रह, चौथा उन्नीस। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला, हरे पौधे के लिए आवश्यक तत्व की आवश्यकता होती है दोस्तों पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरिया में नाइट्रोजन कितने परसेंट होती है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर दूसरा, यूरिया में नाइट्रोजन छियालीस परसेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवा में ध्वनि का वेग होता है? नंबर पहला 332 मीटर प्रति सेकंड, नंबर दूसरा 334 मीटर प्रति सेकंड, नंबर तीसरा 336 मीटर प्रति सेकंड, नंबर चौथा 331 मीटर प्रति सेकंड। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला 332 मीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे हल्की धातु है? नंबर पहला प्लेटिनम, दूसरा सीसा, तीसरा लिथियम, चौथा गैलियम। तो दोस्तों सबसे हल्की धातु है नंबर तीसरा लिथियम। यस दोस्तों, लिथियम सबसे हल्की धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु द्रव्यमान को व्यक्त किया जाता है? नंबर पहला ए एम यू, दूसरा टी एम यू, तीसरा के एम यू, चौथा क्यू एम यू. तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला, परमाणु द्रव्यमान को ए एम यू से व्यक्त करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केल्विन पैमाने पर किस बिंदु पर जल उबलता है? नंबर पहला तीन सौ इकहत्तर केल्विन, दूसरा तीन सौ बहत्तर केल्विन, तीसरा तीन सौ अठहत्तर केल्विन, चौथा तीन सौ तिहत्तर केल्विन। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर चौथा तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर दोस्तों जल उबलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केल्विन स्केल में मानव शरीर का समान तापमान होता है? पहला 315 केल्विन, दूसरा 311 केल्विन, तीसरा 310 केल्विन, चौथा है 313 केल्विन। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर तीसरा 310 केल्विन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवा का वाष्प घनत्व कितना होता है? पहला है 14.4, दूसरा है 14.5, तीसरा है 14.6, चौथा है 14.7। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला 14.4।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पिंड का पृथ्वी की सतह से पलायन वेग होता है। नंबर पहला 11.3 मील प्रति घंटा, नंबर दूसरा 11.2 मील प्रति घंटा, नंबर तीसरा 11.4 मील प्रति घंटा, नंबर चौथा 11.5 मील प्रति घंटा। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर दूसरा 11.2 मील प्रति घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की जीवन रेखा है। पहला वसा, दूसरा प्रोटीन, तीसरा कार्बोहाइड्रेट, चौथा प्रोटीन। सॉरी दोस्तों, ये क्वेश्चन थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर तीसरा कार्बोहाइड्रेट। यस दोस्तों, इसे मानव शरीर की जीवन रेखा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी? नंबर पहला हेनरी बेकरल, दूसरा बेंजामिन फ्रैंकलिन, तीसरा वॉटसन, चौथा क्रुक ने। दोस्तों रेडियोधर्मिता की खोज हेनरी बेकरल ने की थी, तो इसका आंसर हो जाएगा हेनरी बेकरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एनटीपी पर किसी गैस के एक मोल का आयतन होता है। पहला 22.2 लीटर, दूसरा 22.3 लीटर, तीसरा 22.4 लीटर, चौथा 22.5 लीटर। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला 22.2 लीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सॉरी दोस्तों इसका आंसर गलत है, इसका आंसर दोस्तों 22.4 लीटर। सॉरी दोस्तों मुझसे गलती हो गई, इसका आंसर होगा नंबर तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पारसेक में कितना प्रकाश वर्ष होता है? नंबर पहला है 3.25, नंबर दूसरा है 3.26, नंबर तीसरा है 3.27, नंबर चौथा है 3.28। तो दोस्तों इसका क्वेश्चन है नंबर दूसरा 3.26। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैलोरीमीटर समानता बनता है। नंबर पहला जस्ते से, दूसरा तांबा से, तीसरा निकेल से, चौथा टीन से। तो दोस्तों कैलोरीमीटर समानता बनता है, इसका आंसर होगा नंबर दूसरा दोस्तों इसे तांबा से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नींबू का पीएच मान, नींबू के रस का पीएच मान होता है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर चौथा। तो दोस्तों नींबू के जल का, नींबू के रस का पीएच मान दोस्तों 2.4 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के द्रव्यमान के 1.4 गुने द्रव्यमान को कहा जाता है। नंबर पहला मैकमोहन रेखा, दूसरा रमन सीमा, तीसरा रदरफोर्ड सीमा, चौथा चंद्रशेखर सीमा। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर चौथा चंद्रशेखर सीमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश की चाल सबसे पहले किसने ज्ञात की थी? नंबर पहला है रोमन ने, दूसरा फेराडे ने, तीसरा एडिसन ने, चौथा वेबर ने। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला रोमन ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण है। नंबर पहला ताप, दूसरा घनत्व, तीसरा वेग, चौथा दाब। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर दूसरा घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक फैदम बराबर होता है। नंबर पहला पाँच फीट, दूसरा चार फीट, तीसरा छः फीट, चौथा सात फीट। तो दोस्तों इसका आंसर होगा छः फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिप्थीरिया बीमारी प्रभावित करती है। पहला गला, दूसरा आंत, तीसरा फेफड़ा, चौथा प्लीहा। तो दोस्तों इसका आंसर होगा गला। हाँ दोस्तों, डिप-, डिप्थीरिया बीमारी गले को प्रभावित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमोनिया का क्वथनांक होता है। नंबर पहला माइनस तैंतीस पॉइंट वन, नंबर दूसरा माइनस तैंतीस पॉइंट फोर, नंबर तीसरा माइनस तैंतीस पॉइंट थ्री, नंबर चौथा तैंतीस पॉइंट फाइव। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर तीसरा माइनस तैंतीस पॉइंट थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल का हिमांक होता है। पहला इकतीस, दूसरा अट्ठाईस, तीसरा तीस, चौथा बत्तीस। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर चौथा बत्तीस, जल का हिमांक बत्तीस होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन विद्युत अचुंबकीय है? नंबर पहला तांबा, दूसरा क्रोमियम, तीसरा कोबाल्ट, चौथा निकल। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला तांबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सिलिकॉन कार्बाइड का उपयोग किया जाता है। नंबर पहला है कांच उत्पादन में, दूसरा तांबा उत्पादन में, तीसरा पीतल उत्पादन में, तीसरा टीन उत्पादन में। तो दोस्तों सिलिकॉन कार्बाइड का उपयोग कांच उत्पादन में किया जाता है, तो इसका आंसर होगा पहला कांच उत्पादन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? पहला है ऑप्शन है ब्रोमीन पहले, दूसरा सल्फर, तीसरा फ्लोरीन, चौथा सिलिकॉन। तो दोस्तों स्वतंत्र अवस्था में सल्फर पाया जाता है, तो इसका आंसर होगा दोस्तों नंबर दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय के दूध में किस विटामिन की प्रचुरता होती है? नंबर पहला ए, दूसरा बी, तीसरा सी, चौथा डी। तो दोस्तों इसका आंसर होगा विटामिन बी। गाय के दूध में विटामिन बी सर्वाधिक होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरे का अपवर्तनांक है। पहला है 2.2, दूसरा है 2.3, तीसरा है 2.4, चौथा है 2.5। तो दोस्तों हीरे का अपवर्त, अपवर्तनांक होता है 2.4। दोस्तों इसका आंसर होगा तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपड़े के रंग का विरंजन करने वाला अभिकारक है। पहला है सल्फर डाइऑक्साइड, दूसरा है सल्फर मोनोऑक्साइड, तीसरा हाइड्रोजन सल्फाइड, चौथा है कार्बन डाइऑक्साइड। तो दोस्तों इसका आंसर होगा नंबर पहला सल्फर डाइऑक्साइड।
दोस्तों लास्ट क्वेश्चन आपके लिए है, ये क्वेश्चन का आंसर आपको देना है दोस्तों, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना। क्वेश्चन यह है दोस्तों, मच्छर में मलेरिया परजीवी का चक्र खोजा था। नंबर पहला रिटर ने, दूसरा रोनाल्ड रॉस ने, तीसरा है लॉकियर ने, चौथा है पुर पुरकिंजे ने। दोस्तों इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं दोस्तों ऐसे ही आपके लिए इंपॉर्टेंट science के क्वेश्चन लेकर आऊँगा दोस्तों, और आप जल्दी मैं आर्मी के, दिल्ली पुलिस और एसएससी के क्वेश्चन डालूंगा दोस्तों प्रीवियस। दोस्तों प्लीज़ सपोर्ट कीजिए और मेरे चैनल को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए दोस्तों। मैं आपके लिए और भी नई वीडियो लेकर आऊँगा। जय हिंद दोस्तों।